Hello friends, welcome to APTIWIZZ. और आज हम लोग आपके साथ जनरल इंग्लिश की सीरीज जो है वो लेके आए हैं और इस सीरीज के अंदर हम लोग SYNONYMS पढ़ेंगे और हम अल्फ़ाबेटिकली सभी SYNONYMS जो हैं, अ, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। ये जो सीरीज है आपका जो अपकमिंग एग्जाम है एचपी पुलिस का एग्जाम, उसके लिए भी काम आएगी और जितने भी आपके पास और COMPETITIVE EXAMS आते हैं उन सभी के लिए ये बहुत ही ज्यादा यूजफुल रहेगा। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं। अगर हम आज के सेशन की बात करें तो सबसे पहले आप कुछ वर्ड्स देख रहे हैं और आज हम लोग जो वर्ड्स पढ़ रहे हैं ये हम वर्ड्स पढ़ेंगे, अ, वर्ड्स विद ALPHABET A. तो सबसे पहला जो हमारे पास वर्ड है दैट इज अबेंडॉन। और ये जो अबेंडॉन शब्द है ये काफी बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है और बहुत बार इसमें से क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। इसका सिनोनिम या एंटोनिम वो आपसे पूछ सकते हैं। तो देखिए सबसे पहला जो हमारे पास वर्ड आया यहाँ पे आया अबेंडॉन। तो अबेंडॉन का मतलब क्या होता है? छोड़ देना या त्याग देना। किसी भी चीज को छोड़ देना या त्याग देना उसे हम क्या कहते हैं? अबेंडॉन कहते हैं। अगर हम इसके SYNONYMS की बात करें तो इसके SYNONYMS हमारे पास क्या-क्या आ जा रहे हैं? डेजर्ट, फॉरगिव और लीव। इसका भी क्या मतलब होता है? इसका भी सेम मतलब है कि किसी चीज को छोड़ देना। नेक्स्ट जो हमारे पास वर्ड है दैट इज एब्रीविएट। Now abbreviate का मतलब है संक्षिप्त करना। संक्षिप्त का मतलब किसी को छोटा करना, दैट इज कर्टेल, एब्रिज और कंप्रेस। वर्ड एब्रिज भी आपके पास काफी इंपॉर्टेंट है और ये भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके पास काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। काफी बार ये एग्जाम में पूछा भी जा चुका है वर्ड एब्रिज। नेक्स्ट आपके पास जो वर्ड है दैट इज अबंडेंट। अबंडेंट का क्या मतलब है हमारे पास? अबंडेंट का मतलब होता है प्रचुर मात्रा में या अधिक मात्रा में कोई चीज। तो अबंडेंट के जो हमारे पास SYNONYMS आ गए हैं दैट इज एम्पल। एम्पल का भी यही मतलब होता है प्रचुर मात्रा में, कोपियस और प्लेंटीफुल यानी कि अधिक मात्रा में कोई चीज, दैट इज अबंडेंट। नेक्स्ट जो वर्ड है दैट इज एडोर। एडोर का मतलब क्या है जी? एडोर दैट इज पूजा करना, किसी भी चीज की पूजा करना, दैट इज क्या? एडोर। और एडोर से रिलेटेड वर्ड्स हमारे पास that is worship and idolise. Now ये दोनों वर्ड जो है ये एडोर के ही क्या है? SYNONYMS हैं। नेक्स्ट जो वर्ड है हमारे पास दैट इज अलाइव। अलाइव का मतलब क्या है? सजीव, जो कि जीवित है। और इसके जो हमारे पास SYNONYMS बन गए दैट इज लाइवली एंड विवेशियस। ये दोनों जो हैं वो अलाइव के ही हमारे पास क्या है? SYNONYMS हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास वर्ड है दैट इज एले। नाउ एले का मतलब होता है जी सहयोगी। तो कोई भी व्यक्ति जो आपका किसी भी काम में सहयोगी है उसे हम क्या कहते हैं? एले कहते हैं। नाउ तो इसके अगर हम SYNONYMS की बात करें तो कोलीग, कोलीग वो है जो आपके साथ किसी भी चीज का आप काम में आपकी हेल्प कराता है, हेल्पर, पार्टनर और अ कंप्लायंस। अगर अ कंप्लायंस की बात करें तो अ कंप्लायंस हमारे पास एक नेगेटिव वर्ड है और अ कंप्लायंस वो व्यक्ति होता है जो बुरे काम में आपका साथ देता है, यानी कि जो भी बुरे काम में आपका साथ दे उसे हम क्या कहते हैं? अ कंप्लायंस।
नेक्स्ट देखिए जी, नेक्स्ट हमारे पास जो वर्ड है that is amend. Amend का देखिए, अमेंड का मतलब है किसी भी चीज में कोई भी संशोधन करना। तो अमेंड मींस किसी भी चीज में संशोधन, that is your amend. Next हमारे पास आ गया इंप्रूव और एम्यूलेट, दोनों का सेम ही मतलब है, SYNONYMS हैं दोनों ही इसके। Anxiety, next word is your anxiety. Anxiety का मतलब क्या है? चिंता करना, किसी भी चीज की चिंता करना, that is anxiety. तो एंजाइटी के हमारे पास SYNONYMS आ गए इंपेशंस, एजिटेशन एंड क्या, कंसर्न। ये सारे इसके हमारे पास क्या हैं जी, SYNONYMS हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास वर्ड आ रहा है, uh, that is your assent. Now what is assent? Assent का मतलब है जी सहमति प्रकट करना। किसी भी चीज में आप सहमति प्रकट कर रहे हैं, जैसे I give my accent, तो इसका मतलब क्या है, सहमति। तो इसके जो हमारे पास SYNONYMS आ जा रहे हैं that is concert, एक्वेंस और एग्री। कंसर्ट करना, एक्वेंस और agree, one at the same thing. Next हमारे पास जो वर्ड है that is your abduct. Abduct का मतलब है किसी को भी क्या करना, अपहरण कर लेना किसी का, that is abduct. और एबडक्ट के SYNONYMS हमारे पास क्या आ गया, kidnap. Next is your abhor. Abhor का मतलब होता है हेट, घृणा करना किसी से भी, that is एबहोर। और एबहोर के हमारे पास जो SYNONYMS आ गए that is hate, detest and despise. Next is your abnormal. Now abnormal का मतलब क्या है, असामान्य। किसी भी चीज में कोई चीज जो है that is असामान्य है, that means क्या, एबनॉर्मल। Now तो इसके जो हमारे पास SYNONYMS बन गए that is irregular and unusual. तो ये दोनों ही इसके हमारे पास क्या है, SYNONYMS हैं। नेक्स्ट वर्ड आ गया हमारे पास abode. Now the word abode means निवास। जैसे हम बोले, अगर हम हिमाचल की बात करें तो HP is abode of snow, right, abode of snow. तो क्या है, या Himachal is abode of snow, तो that is क्या कि बर्फ का निवास स्थान, that is home और dwelling. Abolish, next word is your abolish. Abolish का मतलब क्या है, समाप्त करना, किसी भी चीज को समाप्त करना, that is क्या, एबॉलिश। तो इसके SYNONYMS देखिए, डिस्ट्रॉय, रिमूव, नलीफाई और इरेडिकेट कर देना किसी को। तो ये सारे हमारे पास इसके क्या है, SYNONYMS आ गए। नेक्स्ट देखिए जी, next word is your abound. Now what do you mean by abound? Abound का मतलब है प्रचुर मात्रा में, बहुत अधिक मात्रा में अगर कभी भी आपके पास कोई चीज होती है तो उसे हम क्या कहते हैं, अबाउंड कहते हैं। Now flourish, टीम, ओवरफ्लो, ये सारे हमारे पास इसके क्या है, सिनोनिम वर्ड्स हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो वर्ड है हमारे पास that is abortive. देखिए किसी भी चीज को अगर आप वर्ड यूज कर रहे हैं अबॉर्टिव, तो अबॉर्टिव का मतलब होता है निष्फल, राइट, यानी कि नो रिजल्टेंट किसी भी चीज का, that is abortive. तो अनफर्टाइल और फ्रूटलेस, that is क्या, abortive. Next word is your absolve. Absolve का मीनिंग क्या है, दोषमुक्त करना। किसी भी व्यक्ति के ऊपर कोई चार्ज या कोई ब्लेम लगा है उससे उसे क्या करना, दोषमुक्त करना, that is क्या, एब्जॉल्व। तो that is क्या, एक्विट कर देना भी इसको बोल सकते हो आप, पार्डन और फॉरगिव, ये दोनों क्या है, एब्जॉल्व के हमारे पास SYNONYMS हैं। Next word is your acrimony. Acrimony means कटुता, किसी के बीच बैर भाव, that is harshness, harshness और बिटरनेस। तो harshness and bitterness both are the, uh, SYNONYMS of acrimony. Next word आ गया हमारे पास एक्सियम। देखिए एक्सियम का मतलब होता है स्वयं सिद्ध, कोई चीज जो खुद में स्वयं सिद्ध या जो खुद में ही क्या है उसको किसी भी प्रूफ की जरूरत नहीं है, uh, that is axiom. तो एक्सियम की बात करें तो इसके जो SYNONYMS आते हैं मैक्सियम एंड ट्रुथ, ये दोनों इसके क्या है, SYNONYMS बनते हैं। Next word is your awkward. Awkward का मतलब हो गया भद्दा, अकवर्ड सिचुएशन that is क्या, भद्दा। तो clumsy and rough both are the SYNONYMS. Next is your admonish. Admonish का मतलब है धिक्कारना, किसी को धिक्कारने का मतलब counsel, reprimand, rebuke, scold. Scold मतलब डांट फटकार लगाना। नेक्स्ट is your रिप्रूव। तो ये सारे इसके क्या है हमारे पास SYNONYMS बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारे पास क्या आ गया जी, एम्पलीफाई। एम्पलीफाई का मतलब होता है किसी भी चीज को इनहांस, लार्ज कर देना। हम बोलते हैं ना एम्पलीफायर, तो हम साउंड्स के अंदर यूज करते हैं एम्पलीफायर। तो एम्पलीफायर करता क्या है बेसिकली, तो वो साउंड को क्या इंक्रीज कर देता है। तो एम्पलीफाई का मतलब है किसी भी चीज को क्या करना, बढ़ा देना, that is amplify. तो देखिए इनलार्ज और extend. Next is your elevate. Elevate का मतलब है कम करना, तो किसी भी चीज को एलिवेट कर देना यानी कि क्या कर देना, कम कर देना। तो अब एलिवेट के अगर आप, अ, SYNONYMS की बात करें तो abate and relieve both are the SYNONYMS. Next word is your adversity. Adversity means क्या, विपत्ति। नाउ विपत्ति के अगर आप SYNONYMS की बात करें, misfortune and calamity, they both are the SYNONYMS of adversity. Next is your accord. What do you mean by accord? देखिए अकॉर्ड एक होंडा की गाड़ी भी है अकॉर्ड। तो अकॉर्ड मींस क्या, सहमति दिखाना, तालमेल, एग्रीमेंट। तो अकॉर्ड मींस तालमेल, agreement and harmony. Next word is your adamant. Now adamant means क्या, अटल, कोई चीज किसी जगह पे अडिग है, अटल है, that is क्या, एडामेंट। तो इसके जो SYNONYMS हमारे पास आते हैं stubborn and inflexible, both are the SYNONYMS of adamant. Next is your adjunct. Now adjunct is क्या, सहायक, कोई किसी का सहायक कोई साथ हो, that is क्या, एडजंक्ट। और इसके हमारे पास जो SYNONYMS बनते हैं, one is joined and next is added.
ज्वाइंट भी जोड़ना, एडेड मींस ऐड करना किसी के साथ। नेक्स्ट वर्ड आ गया हमारे पास, that is abjure. Now abjure means क्या? त्यागना, किसी चीज को छोड़ देना। तो देखिए फॉरसेक कर देना, फॉरसेक मतलब होता है छोड़ना, रिनाउंस का मतलब ही है त्याग देना किसी चीज को। तो दोनों ही इसके क्या है, SYNONYMS है। Next word is your authentic. Authentic का मतलब होता है रियल और जेन्युइन, विश्वसनीय। That is क्या, ऑथेंटिक। हम कभी भी बात करते हैं, हम कहते हैं कि यार ऑथेंटिक पार्ट दिखाओ या ऑथेंटिक चीज होनी चाहिए। तो ऑथेंटिक का मतलब ही क्या है, विश्वसनीय। तो इसके जो हमारे पास SYNONYMS बनते हैं that is genuine and reliable, both are the SYNONYMS और authentic. Next word is your arraign. Arraign का मतलब क्या है, कलंक लगाना, किसी के ऊपर कलंक लगाना, that is क्या, arraign. SYNONYMS charge and blame. तो ये था जी हमारे पास आज का टॉपिक। होप आप लोगों को ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों को ये सेशन अच्छा लगा है तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, और जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि और ऐसे वीडियोस आप हमारे चैनल पे देख सकें। Thanks to be the part of APTIWIZZ. जय हिंद, जय भारत।